हेलो दोस्तों, तो आज हम डेराइव करेंगे lens maker formula for convex lens. तो lens maker formula में हम लेंस के फोकल लेंथ का फॉर्मूला निकालते हैं। यदि तुम्हें पता हो, याद होगा कि मिरर के केस में फोकल लेंथ जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर पे डिपेंड करता है, जिसका फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, F is equal to R by two. ये सिर्फ रेडियस ऑफ कर्वेचर पे डिपेंड करता है। लेकिन जब हम लेंस की बात करेंगे तो लेंस में दो, दो बाउंडेड स्फेरिकल सरफेस है, तो ये दोनों सरफेस के रेडियस पे डिपेंड करेगा। और यहाँ पे लाइट का रिफ्रैक्शन हो रहा है, वो लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहा है, तो जो लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उस पे भी डिपेंड करेगा और जो मीडियम है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे, इंडेक्स पे भी डिपेंड करेगा। तो हम लेंस के फोकल लेंथ का फॉर्मूला डिराइव करेंगे for convex lens. Okay, so start करते हैं। तो देखो, हम यहाँ पे एक बाई कन्वेक्स लेंस पहले ड्रॉ कर लें। हम कोई भी बना सकते हैं, हम यहाँ पे एग्जांपल में ले रहे हैं ड्रॉ करने, डेराइव करने के लिए बाई कन्वेक्स लेंस। तो हमने ये बाई कन्वेक्स लेंस ले लिया। हम इसका बना लेते हैं यहाँ पर प्रिंसिपल एक्सिस। ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, ये हो गया इसका ऑप्टिकल सेंटर, ये हो गया फर्स्ट सरफेस का पोल, ये हो गया फर्स्ट सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर, फिर ये हो गया सेकंड सरफेस का पोल, ये हो गया सेकंड सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर। ओके, अब हम एक ऑब्जेक्ट को रख देते हैं इस पोजीशन पे। ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है ए, इसका हम इमेज ड्रॉ कर, इमेज बनाएंगे रे डायग्राम का यूज करके। कैसे बनाएंगे देखो, तो यहां से पहले हमने क्या किया, एक रे इंसिडेंट किया फर्स्ट सरफेस पे। ओके, और जब ये यहाँ पे जो मीडियम है हमारा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन और लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू, ये म्यू वन है। और यहाँ पे हम म्यू टू, यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया ये, इसको मैं फिर से कर लेता हूँ। ये मीडियम है म्यू वन और लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू, जिसे हम, जिसे हम ग्रेटर ले रहे हैं। तो यहाँ पे देखो लाइट म्यू वन से म्यू टू मीडियम में जा रहा है, म्यू वन रेयरर है, लेंस डेंसर है, तो ये टुवार्ड्स नॉर्मल बेंड कर जाएगा। और जब इस पॉइंट पे हम नॉर्मल ड्रॉ करेंगे तो किससे पास करेगा, तो स्फेरिकल सरफेस पे जब नॉर्मल ड्रॉ करते हैं तो पास करता है सेंटर ऑफ कर्वेचर से। तो ये हमारा नॉर्मल हो गया। तो जो लाइट हमारा है वो इस डायरेक्शन में जाना चाहिए था, वो टुवार्ड्स नॉर्मल बेंड कर जाएगा, क्योंकि ये लाइट रेयरर से डेंसर की तरफ मूव कर रहा है।
यदि ये पूरा ग्लास ही होता तो ये इसका इमेज हमारा यहाँ पे बनता, लेकिन अब यहाँ सेकेंड सरफेस से ये फिर बाहर आएगा। अब ये लेंस से वापस आउटर मीडियम में आएगा म्यू वन में। अब सेकेंड सरफेस पे इस पॉइंट पे फिर से रिफ्रैक्शन होगा, तो यहाँ पे फिर से यदि हम नॉर्मल ड्रॉ करेंगे तो ये पास करेगा जो सेकेंड सरफेस है उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर से। इसको मैं ठीक कर लेता हूं इस तरह से। ओके, अब यहाँ पे लाइट जो है टुवर्ड्स डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रहा है, लेंस से बाहर जा रहा है और लेंस है डेंसर, तो ये अवे फ्रॉम नॉर्मल मूव करेगा। तो लाइट जो है येलो कलर का अवे फ्रॉम नॉर्मल, तो इस तरह से इसका जो फाइनल इमेज है वो हमारा ये बन गया। तो ये हमारा फाइनल इमेज बना। तो अब जरा ध्यान दो, फिर से समझो। लाइट ऑब्जेक्ट हमने एक सोर्स ऑफ लाइट ए पे रखा, इससे लाइट एक इंसिडेंट किया। फर्स्ट सरफेस पे जब इसका रिफ्रैक्शन होगा तो वो टुवार्ड्स नॉर्मल बेंड करेगा, और यदि पूरा ये ग्लास का ही मीडियम होता तो ये मिलता पॉइंट इस पॉइंट पर, तो ये हो गया हमारा इमेज फर्स्ट सरफेस के लिए। लेकिन जब ये लाइट आगे जा रहा है तो यहाँ पे सेकंड सरफेस से फिर, फिर, फिर से रिफ्रैक्शन होगा और वो लाइट जो है लेंस से एयर आउटर मीडियम में मूव कर रहा है और लेंस को हमने यहाँ पे डेंसर लिया है, तो ये अवे फ्रॉम नॉर्मल जाएगा और फाइनल इमेज हमारा कहाँ पे बन जाएगा, आई पर। तो फर्स्ट सरफेस के लिए ए ऑब्जेक्ट हुआ, इमेज हुआ I one, और सेकेंड सरफेस पे जब रिफ्रैक्शन होगा तो उसके लिए I one object हुआ होगा, इसे बोलेंगे वर्चुअल ऑब्जेक्ट, और आई तुम्हारा क्या हो गया, इमेज। तो ये इसका रे डायग्राम हमने बनाया। अब हम फॉर्मूला यूज करना शुरू करें। तो स्फेरिकल सरफेस पे जब रिफ्रैक्शन होता है तो इमेज के लिए हमारा फॉर्मूला क्या होता है, तो ये फॉर्मूला है हमारे पास for refraction at a spherical surface, spherical surface, ये हमारा फॉर्मूला होता है mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R. ये फॉर्मूला है जब सरफेस स्फेरिकल सरफेस पे रिफ्रैक्शन होगा उसके लिए। यहाँ पे म्यू वन क्या है, लाइट पहले जिस मीडियम में है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन और लाइट बाद में जिस मीडियम में गया उसका refractive index mu two. U है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, we है इमेज डिस्टेंस, आर है रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब जब फर्स्ट सरफेस पे रिफ्रैक्शन हुआ तो वहां पे देखोगे लाइट ए से आ रहा है, तो ओ ए जो है वो ऑब्जेक्ट है और रिफ्रैक्शन होने के बाद यदि पूरा ग्लास सेम मीडियम होता, ग्लास का ही मीडियम होता लेंस का, तो ये I one पे जाता, तो I one हमारा हो गया इमेज। तो यहाँ पे लाइट म्यू वन से म्यू टू में जा रहा है, तो म्यू वन का वैल्यू म्यू वन रहेगा, म्यू टू का वैल्यू म्यू टू ही रहेगा। तो अब हम फॉर्मूला यूज करते हैं रिफ्रैक्शन एट फर्स्ट सरफेस के लिए, for refraction at first surface. तो यहाँ पे देखो जो रिफ्रैक्शन हो रहा है उसमें लाइट फर्स्ट सरफेस पे, तो लाइट पहले म्यू वन जिस मीडियम में था उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, और बाद में वो लेंस के इनसाइड गया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू। तो फर्स्ट मीडियम म्यू का refractive index mu one, second का म्यू टू। तो हम अपने फॉर्मूले में म्यू वन का वैल्यू म्यू वन रखेंगे और म्यू टू का value mu two. Object distance A हमारा ऑब्जेक्ट है और डिस्टेंस हम लेते हैं पोल से, तो फर्स्ट सरफेस का पोल है P1। अब यहाँ पे जो इंसिडेंट लाइट का डायरेक्शन है, इंसिडेंट लाइट का डायरेक्शन है लेफ्ट से राइट, इंसिडेंट लाइट का डायरेक्शन है लेफ्ट से राइट, तो राइट की तरफ मूव करोगे तो पॉजिटिव और लेफ्ट की तरफ मूव करोगे तो नेगेटिव होगा। तो जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है उसमें हम स्टार्ट करेंगे पोल से, P1 से A की तरफ, तो लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं, तो हमारा जो डिस्टेंस है वो नेगेटिव में कंसीडर होगा। तो U का वैल्यू हो जाएगा हमारा माइनस पी वन ए। और हम जो फॉर्मूला अपना डेराइव करते हैं वो थिन लेंस के लिए डेराइव करते हैं, तो थिन लेंस में P1 P2 के बीच जो डिस्टेंस है वो काफी कम होगा। तो इस केस में P से P1 से O A लो या फिर O से A, P1 P1 A ये अप्रॉक्स इक्वल होगा OA के, तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस ओ ए। और इमेज डिस्टेंस, तो हमारा फर्स्ट सरफेस के लिए इमेज हमारा बना है I one, तो ये हो जाएगा P1 से I1 की तरफ मूव करोगे, P1 से I1 की तरफ, तो ये टुवर्ड्स राइट हुआ, तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, ये हो जाएगा P1 I1। और थिन लेंस के लिए P1 I1 को लिख सकते हो ओ I one.
P1 से डिस्टेंस लो या O से डिस्टेंस लो, यदि लेंस थिन है तो दोनों ऑलमोस्ट सेम होंगे। और रेडियस are, first surface पे रिफ्रैक्शन हुआ तो फर्स्ट सरफेस का सेंटर है P1, तो P1 से C1 की तरफ मूव करो तो टुवार्ड्स राइट, तो ये भी पॉजिटिव हुआ, तो R का वैल्यू हो गया P1 C1। तो ये साइन कन्वेंशन जो है हमें सही तरह से यूज करना पड़ेगा। स्फेरिकल सरफेस में जब रिफ्रैक्शन हो तो डिस्टेंस पोल से लेते हैं, तो यहाँ से हमने लिया पोल से, इंसिडेंट लाइट के डायरेक्शन में पॉजिटिव होगा इसलिए P1 I1 positive था, और अपोजिट डायरेक्शन में नेगेटिव होगा इसलिए P1A जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो नेगेटिव हो गया। और थिन लेंस के लिए तुम डिस्टेंस P1 से लो या O से, वो ऑलमोस्ट सेम आ जाएगा। अब ये वैल्यू पुट कर दे हम तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, इसे हम ऊपर पुट कर दें, ये हो जाएगा mu two V, V is हमारा O I one minus mu one, U, U is minus O A mu two minus mu one, R, R is P one C one. इसे थोड़ा सा सॉल्व कर ले तो इसे हम लिख सकते हैं mu two divide by O I one plus mu one divide by O A is equal to mu two minus mu one divide by P one C one, equation number one. तो ये हमने फर्स्ट सरफेस पे रिफ्रैक्शन यूज किया, उससे हमने ये इक्वेशन निकाला। अब हम सेकेंड सरफेस के लिए करेंगे। For refraction at second surface, जब हम यहाँ पे देखो सेकेंड सरफेस पे रिफ्रैक्शन यूज करेंगे तो यहाँ पे लाइट पहले लेंस के अंदर था, तो पहले फर्स्ट मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हुआ म्यू टू, और बाद में वो आउटर मीडियम में आ गया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन। तो यहाँ पे लाइट म्यू टू से म्यू वन में जा रहा है, तो म्यू वन का वैल्यू म्यू टू हो जाएगा और म्यू टू का वैल्यू म्यू वन हो जाएगा। फिर से मैं बता दूं, जब सेकेंड सरफेस पे लाइट का रिफ्रैक्शन हो रहा है वहां पे लाइट लेंस से बाहर आ रहा है और लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू, तो फर्स्ट मीडियम म्यू वन वो म्यू टू हो गया, और जब बाहर आ गया तो बाहर वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, तो म्यू टू का वैल्यू म्यू वन हो गया। तो पहले इसे हम नोट कर लें कि यहाँ पे म्यू वन का वैल्यू म्यू टू और म्यू टू का वैल्यू हो गया mu one. Object second surface पे रिफ्रैक्शन के लिए जो लाइट है यहाँ पे देखो, यदि रिफ्रैक्शन नहीं होता तो I one पे जाके मिलता, तो ये हो गया ऑब्जेक्ट, इसे बोलते हैं वर्चुअल ऑब्जेक्ट। और डिस्टेंस हम लेंगे पोल से, तो सेकेंड सरफेस का पोल है P2 और टू P2 से I1 की तरफ टुवार्ड्स राइट, P2 से स्टार्ट करना पोल से, P2 से I1 towards right, तो ये पॉजिटिव हो जाएगा और P2 I1 को फिर हम लिख लेंगे OI1। तो यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया P2 I1 और इससे हम लिख लेंगे OI1। Image distance देखो यहाँ पे इमेज हमारा है I, P2 से स्टार्ट करें तो P2I towards right positive और P2I को लिख लेंगे OI। ये हमारा हो गया P2I, इसे हमने लिख लिया OI। और रेडियस ऑफ कर्वेचर, तो सेकेंड सरफेस का सेंटर है C2, वो P2, P2 से अब C2 की तरफ मूव करो लेफ्ट, सेकेंड सरफेस का सेंटर है C2, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर हो जाएगा P2 C2, तो P2 से स्टार्ट करना है पोल से, तो P2 से C2 की तरफ जाओगे तो टुवार्ड्स लेफ्ट, तो ये निगेटिव हो जाएगा। तो ये हमारा हो गया माइनस P2 C2, इसे हम पुट कर देंगे तो हमारा इक्वेशन क्या बन जाएगा, म्यू टू। किस फॉर्मूला में पुट करना है, जो सबसे पहले फर्स्ट वाला बताया था इस फॉर्मूला में ही हमें पुट करना है, जो इक्वेशन नंबर ए है इसमें पुट करना है। तो इसमें पुट करोगे तो म्यू टू की जगह पे mu one divide by V, V है O I minus mu one होता है, म्यू वन की जगह पे mu two divide by U, U object distance हो गया O I one equal to mu two minus mu one, और म्यू टू का वैल्यू म्यू वन है minus mu one, mu one का वैल्यू म्यू टू है डिवाइड बाय are, radius है हमारा minus P two C two. अब आर एच एस में जो नीचे minus P two C two है, माइनस को ऊपर नीचे ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, mu one divide by O I minus mu two divide by O I one equal to mu two minus mu one divide by P two C two, equation number two.
अब equation number one and equation number two को जरा देखो, equation number one and equation number two, हम इन दोनों को ऐड कर देंगे और जब ऐड करेंगे तो क्या होगा, तो दोनों के एलएचएस में देखो तो फर्स्ट इक्वेशन के एलएचएस में एक टर्म है हमारा, यहाँ पे देखोगे जरा ध्यान से, mu two by O I one, और second equation, equation number two के आरएचएस में भी है mu two by O I one, लेकिन निगेटिव साइन के साथ है। तो जब equation one and equation two को ऐड करोगे तो इक्वेशन वन में है mu two by O I one, equation two में है minus mu two by O I one, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और जो दो टर्म है वो दोनों ऐड हो जाएंगे। तो वन और टू को ऐड कर दें, वन प्लस टू, तो हमारा यहाँ पे क्या बनेगा, mu one by O A equal to, यहाँ पे आर एच एस में है mu two minus mu one divide by P one C one, और यहाँ पे भी है mu two minus mu one, ये हो गया mu two minus mu one divide by P one C one, mu two minus mu one divide by P two C two. यहाँ पे म्यू वन कॉमन ले लेते हैं, one by O A plus one by O I, यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं mu two minus mu one, one by P one C one plus one by P two C two. ठीक है, अब यहाँ पे फिर से एक साइन कन्वेंशन हम यूज करेंगे, यूजिंग साइन कन्वेंशन। यहाँ पे डायग्राम देखो, हमारा ए ऑब्जेक्ट है और लेंस में हम डिस्टेंस लेते हैं ऑप्टिकल सेंटर से, तो ओ ए ये हो गया ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और ओ ए, ओ से ए की तरफ जाओगे लेफ्ट तो निगेटिव पुट करेंगे। फिर इमेज डिस्टेंस ओ से आई, ये हो गया इमेज डिस्टेंस। ठीक है, पी वन सी वन ये हो गया फर्स्ट सरफेस का रेडियस, ये हो गया, और पी टू सी टू ये हो गया हमारा सेकेंड सरफेस का रेडियस are to.
तो जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है ओ ए, ओ से लेफ्ट की तरफ जाओगे तो नेगेटिव और ओ से राइट की तरफ जाओगे ओ आई, तो ये इमेज डिस्टेंस भी पॉजिटिव हो जाएगा। P one C one, P one से सी वन की तरफ तो ये टू पॉजिटिव होगा, P two C two, P two से सी टू की तरफ तो ये नेगेटिव होगा। ये वैल्यू यदि हम पुट कर दें यहाँ पे O A minus U O I V P one C one R one P two C two minus R two, तो यहाँ पे, और यहाँ पे जो ये म्यू वन है इसे आर एच एस में ले जाओ तो डिवाइड हो जाएगा, तो ये बन जाएगा हमारा one divide by O A minus U plus one by V, mu one को आर एच एस में ले आओ तो ये हो जाएगा mu two minus mu one divide by mu one, और ये हो जाएगा P one C one, one by R one, ये हो जाएगा माइनस are to. ठीक है, अब हम यहाँ पे हमारा ऑलमोस्ट हो चुका है ये। अब हम लेंस का जो फोकल लेंथ का डेफिनेशन है वो यूज कर देंगे। क्या डेफिनेशन? कि जब ऑब्जेक्ट जो है इन्फिनिटी पे हो तो इमेज बनता है एफ टू पे, इमेज डिस्टेंस होगा फोकल लेंथ। और जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है इसका मतलब कि जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो इन्फिनिटी हो गया। तो हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं from definition of focal length, when u is infinity then v is f। हमारा बन जाएगा ये 1 divide by minus infinity plus 1 by f is equal to, इसे डिवाइड कर दो mu two by mu one minus one, one by R one minus one by R, और यहाँ पे वन बाय इन्फिनिटी जीरो हो गया, तो हमारा फाइनल फॉर्मूला बन गया one by F is equal to mu two by mu one minus one, one by R one minus one by R two. तो ये हमारा फॉर्मूला हो गया lens maker formula. हमने लेंस के फोकल लेंथ का फॉर्मूला डिराइव कर लिया। ओके, इसी में हम एक और कंडीशन लगा दें कि यदि लेंस जो है जिस मीडियम में है वो एयर हो, for lens in air, lens air medium में रखा हुआ है तो इस केस में म्यू वन का वैल्यू वन हो जाएगा और म्यू टू को सिर्फ म्यू लिखोगे तो फॉर्मूला बन जाएगा one by F is equal to mu minus one, one by R one minus one by R two. तो ये हमारा हो गया फॉर्मूला। ओके, तो ऊपर वाला जो फॉर्मूला है जनरल फॉर्मूला हो गया, उसमें मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू। जो नीचे वाला फॉर्मूला है ये हम तब यूज करेंगे जब लेंस एयर में रखा हो, तो एयर के लिए है तो म्यू वन वन हो गया और म्यू टू को सिर्फ हमने म्यू लिख लेना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे कन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ का फॉर्मूला डिराइव कर लिया। ओके।